स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों आज हम बात करेंगे birla की एक शानदार scheme के बारे में, जिसके अंदर आप सिर्फ एक बार बारह हज़ार रुपये निवेश करके अपने लिए 1,23,00,000 रुपए का बड़ा फंड बना सकते हैं। दोस्तों ये scheme उन लोगों के लिए काफ़ी बढ़िया रहेगी जिनके पास थोड़े से कहीं से पैसे आए हैं और वो उसे निवेश करके अपने लिए एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं। तो वो लोग इस scheme के अंदर मात्र एक बार बारह हज़ार रुपये निवेश करके अपने भविष्य की किसी भी प्लानिंग को पूरा कर सकते हैं और यहाँ पर बारह हज़ार रुपये निवेश करने के बाद वो 1,23,00,000 रुपये का बड़ा फंड बना सकते हैं। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में इस scheme के बारे में पूरी डिटेल्स में बात करेंगे और साथ के साथ हम इसे कैलकुलेट भी करेंगे कि इस scheme के अंदर आपको कैसे यहाँ पर बारह हज़ार रुपये निवेश करके एक बड़ा फंड मिल सकता है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले जानते हैं हम इस scheme के बारे में, उसके बाद हम इसे कैलकुलेट करेंगे। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel invest Adda को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। दोस्तों birla की जिस scheme के बारे में हम बात कर रहे हैं, अगर हम उसके छः महीने के रिटर्न की बात करें तो thirty point nine two percent का रिटर्न है। एक साल की बात करें तो seventy seven point nine five percent का रिटर्न है। तीन साल की बात करें तो forty one point four seven percent का रिटर्न है। पाँच साल की बात करें तो thirty three point four seven percent का रिटर्न है। और दोस्तों ये scheme काफ़ी पुरानी है, जब से ये शुरू हुई है तब से लेकर अब तक लगातार इस scheme ने 26.55% का रिटर्न दिया है। दोस्तों ये एक mutual funds की scheme है जिसका नाम है aditya birla sun life digital india fund. दोस्तों mutual funds के अंदर निवेश करना बहुत ज़्यादा फायदेमंद साबित होता है, क्योंकि mutual funds का जो पैसा है वो स्टॉक मार्केट के अंदर निवेश किया जाता है और स्टॉक मार्केट भी अपने हाई पर है और यहाँ से भी स्टॉक मार्केट के अंदर एक अच्छी ग्रोथ देखने के लिए मिल सकती है। यही वजह है कि अगर आप आज किसी mutual funds scheme में निवेश करते हैं तो आने वाले टाइम में आपको एक अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है। अब दोस्तों बात आती है कि किसी भी mutual funds scheme के अंदर निवेश करने के लिए हमारे पास विकल्प क्या होते हैं। तो दोस्तों आज हम जिस विकल्प की बात करेंगे वो है लमसम। एक बार इसके अंदर आप बारह हज़ार रुपये निवेश करके यहाँ पर एक बड़ा फंड बना सकते हैं। तो दोस्तों आज हम इसी विकल्प के बारे में बात करेंगे जो है लमसम। दोस्तों अगर हम यहाँ पर बात करें इस scheme के फंड साइज की तो यह है दो हज़ार छह सौ अट्ठावन करोड़ रुपए का, यानी इतने पैसे लोगों ने इस scheme के अंदर निवेश किए हुए हैं। दोस्तों इसका एनएवी यानी net asset value one hundred forty nine rupees sixty four पैसे का है, यानी कि एक सौ उनचास रुपये चौंसठ पैसे का। दोस्तों एनएवी किसी भी mutual funds का एक यूनिट प्राइस होता है, जो पैसे आप इसके अंदर जमा करते हैं और जो करंट एनएवी का प्राइस होता है उसके हिसाब से आपको यूनिट अलॉट की जाती है। दोस्तों अगर बात की जाए यहाँ पर होल्डिंग एनालिसिस की कि आपका पैसा किन स्टॉकों के अंदर निवेश किया गया है, तो आपका जो पैसा है दोस्तों वो, वो इन्फोसिस के अंदर, टीसीएस।
Tech Mahindra, H C L technology, Bharti Airtel, Cyient, Wipro, जो दोस्तों बेहतरीन क्वालिटी की IT companies हैं, उनके अंदर आपका पैसा निवेश किया गया है। दोस्तों अगर बात की जाए यहाँ पर इस scheme के एक्सपेंस रेशियो की, तो यह है 1.01% का। दोस्तों एक्सपेंस रेशियो किसी भी mutual funds का एक खर्चा होता है, जो पैसे आप इसके अंदर जमा करते हैं और जो एक्सपेंस रेशियो होता है ये काटने के बाद जो करंट एनएवी का प्राइस होता है उसके हिसाब से आपको यूनिट अलॉट की जाती हैं। दोस्तों अगर बात करें यहाँ पर हम फंड मैनेजमेंट की, तो इस फंड को कुणाल धनगोई 2014 से मैनेज कर रहे हैं। दोस्तों अगर बात की जाए यहाँ पर aditya birla sun life mutual fund house की, तो इंडिया में 4 नंबर पर रैंक है। कंपनी स्टार्ट हुई थी 23 दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे में और कंपनी के पास जो एयूएम है यानी एसेट अंडर मैनेजमेंट वो करीब 2,68,155 करोड़ रुपए का है। यानी इतने पैसे लोगों ने अलग-अलग स्कीमों के अंदर aditya birla sun life mutual fund house के साथ निवेश किए हुए हैं। दोस्तों ये तो बात हुई scheme की। इस scheme का जो ऑल टाइम का रिटर्न है वो है 26.50% का, लेकिन ये scheme अगर आने वाले टाइम में आपको सिर्फ 26% का भी रिटर्न देती है और आप इसके अंदर बारह हज़ार रुपये निवेश करते हैं तो कैसे यहाँ पर आप 1,23,00,000 रुपये का बड़ा फंड बना सकते हैं। चलिए अब हम इसे कैलकुलेट करते हैं। दोस्तों ये हमारे पास एक mutual funds का लमसम कैलकुलेटर। इस scheme के अंदर अगर आप एक बार बारह हज़ार रुपये निवेश करते हैं, इस scheme का जो रिटर्न है वो हमने एक्सपेक्ट किया है आने वाले टाइम में 26% का। इस पैसे को अगर आप सिर्फ एक साल के लिए निवेश करते हैं तो एक साल के अंदर आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो तीन हज़ार एक सौ बीस रुपये का होगा। बारह हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिला के आपको एक साल के बाद पंद्रह हज़ार एक सौ बीस रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस पैसे को अगर आप यहाँ पर तीन साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो बारह हज़ार पाँच रुपये का होगा। बारह हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिला के आपको चौबीस हज़ार पाँच रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस पैसे को अगर आप यहाँ पर छः साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो छत्तीस हज़ार अट्ठारह रुपये का होगा। बारह हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिला के आपको अड़तालीस हज़ार अट्ठारह रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस पैसे को अगर आप यहाँ पर नौ साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो चौरासी हज़ार चौवन रुपये का होगा। बारह हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिला के आपको छियानवे हज़ार चौवन रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस पैसे को अगर आप यहाँ पर बारह साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो एक लाख अस्सी हज़ार एक सौ चवालीस रुपये का होगा। बारह हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिला के आपको एक लाख बानवे हज़ार एक सौ चवालीस रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस पैसे को अगर आप यहाँ पर पंद्रह साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो तीन लाख बहत्तर हज़ार तीन सौ इकसठ रुपये का होगा। बारह हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिला के आपको तीन लाख चौरासी हज़ार तीन सौ इकसठ रुपये मिलेंगे।
दोस्तों, इस पैसे को अगर आप यहाँ पर 18 साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो सात लाख छप्पन हज़ार आठ सौ सड़सठ रुपये का होगा। बारह हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिला के आपको सात लाख अड़सठ हज़ार छः सौ सड़सठ रुपये मिलेंगे। दोस्तों, इस पैसे को अगर आप यहाँ पर 21 साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो पंद्रह लाख छब्बीस हज़ार तेईस रुपये का होगा। बारह हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिला के आपको पंद्रह लाख अड़तीस हज़ार तेईस रुपये मिलेंगे। दोस्तों, इस पैसे को अगर आप यहाँ पर 24 साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो तीस लाख चौंसठ हज़ार छः सौ तेईस रुपये का होगा। बारह हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिला के आपको तीस लाख छिहत्तर हज़ार छः सौ तेईस रुपये मिलेंगे। दोस्तों, इस पैसे को अगर आप यहाँ पर 27 साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो इकसठ लाख बयालीस हज़ार चार सौ तीन रुपये का होगा। बारह हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिला के आपको इकसठ लाख चौवन हज़ार चार सौ तीन रुपये मिलेंगे। दोस्तों, इस पैसे को अगर आप यहाँ पर 30 साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो एक करोड़ बाईस लाख निन्यानवे हज़ार एक सौ इक्कीस रुपये का होगा। बारह हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिला के आपको एक करोड़ तेईस लाख ग्यारह हज़ार एक सौ इक्कीस रुपये मिलेंगे। तो दोस्तों, काफ़ी बेहतरीन scheme है जिसके अंदर आप सिर्फ बारह हज़ार रुपये एक बार निवेश करके अपने भविष्य के किसी भी प्लानिंग को आराम से पूरा कर सकते हैं। एक करोड़ तेईस लाख रुपए आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। तो दोस्तों, I hope आपको ये जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है या आपको कुछ भी समझ नहीं आता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।